नमस्कार दोस्तों, भारत में उपवास करने की प्रथा आज से नहीं, कई हजारों साल से चलती आ रही है। क्योंकि भारत में हमारे हिंदू धर्म में जो उपवास करने की प्रथा है और अलग-अलग धर्मों में भी, जैसे जो मुस्लिम धर्म है उसमें भी उपवास करने की प्रथा चलती आ रही है। और अलग-अलग त्योहारों में हम जब उपवास करते हैं तो वह हमारे शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को यह मालूम नहीं होता है कि उपवास जब वो करते हैं तो उनके शरीर में क्या हो रहा है और वह किस तरह से उनके शरीर के लिए एक अमृत की तरह काम करता है। तो चलिए आज इसी चीज़ को जानते हैं कि आखिर उपवास करने से हमारे शरीर में होता क्या है और उपवास के कितने सारे फायदे हैं और उपवास कब कब करना चाहिए, कितने दिन करना चाहिए, उपवास कब नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि उपवास करने से हमारे शरीर में क्या होता है। तो देखिए, जब हम खाना खाते हैं हमारे शरीर में एक पाचन क्रिया चलती है। हमारे शरीर के स्टमक में जो आमाशय है उसमें एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड रहता है, जिसे आयुर्वेद में अग्नि के नाम से जाना गया है। तो जब हमारी अग्नि नेचुरल अवस्था में रहती है, अपनी प्राकृतिक अवस्था में रहती है, तो वह हमारे खाना को अच्छे तरीके से पचाती है। लेकिन अगर वही अग्नि विकृत हो जाएगी, जब वह अपने अननेचुरल फॉर्म में आ जाएगी, और क्यों आएगी? क्योंकि हम कुछ भी अगर खा रहे हैं, अगर विरुद्ध आहार खा रहे हैं या फिर ज़्यादा खाना खा रहे हैं, ज़्यादा तेल में तले हुए चीज़ों को खा रहे हैं, उसके वजह से हमारी जो अग्नि होती है, हमारे पेट में जो अग्नि होती है वह विकृत हो जाती है, मतलब कि वह खराब हो जाती है। और जब वह अग्नि खराब हो जाती है तो हम जो भी खाना अपने पेट में डालेंगे वह अच्छे तरीके से नहीं पचता है। जब वह खाना अच्छे तरीके से नहीं पचता है तो वह आम बनाता है, वह विष यानी जो जहर है उसको बनाता है, और वो जहर हमारे शरीर के अलग-अलग भागों में जाता है, जो अलग-अलग व्याधियों को उत्पन्न करता है। जैसे अलग-अलग प्रकार की बीमारियां जो पेट से संबंधित है, जैसे गैस की प्रॉब्लम होना, आम्लपित्त की प्रॉब्लम होना, जैसे कॉन्स्टिपेशन के, ये सभी चीज़ें हमारे शरीर में अलग-अलग तरीके से उत्पन्न हो जाते हैं। तो जब हम उपवास करते हैं तो यह जो विष बना हुआ है, जो अग्नि अच्छा नहीं था उसके वजह से यह विष बन गया है, तो यह विष पूरी तरह से पाचन इसका स्टार्ट हो जाता है। जब हम उपवास करते हैं तो यह विष धीरे-धीरे पिघल कर और हमारे जो बाहर फीकल रूट है उसके थ्रू बाहर निकल जाता है, तो हमें अच्छा फील होता है और ये सभी बीमारियों से भी निजात मिल जाता है।
तो अगर आप वीक में एक दिन भी fasting करते हैं तो आपके लिए वह अमृत की तरह है। तो चलिए अब जानते हैं कि आखिर fasting करने के क्या-क्या फायदे हैं। तो सबसे पहला फायदा है कि आपके डाइजेस्टिव पावर को यह मेंटेन करता है। अगर आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है, अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है, अगर आपको गैस की प्रॉब्लम है, तो इन सभी चीज़ों में अगर आप fasting करते हैं, उपवास करते हैं एक भी दिन अगर वीक में, तो वह आपके लिए बहुत ही लाभकारी हो सकता है। तो दूसरी चीज़ जो है कि आपके जो इम्यूनिटी है, आपकी जो व्याधि क्षमत्व शक्ति है, यानी कि जो भी आपके अंदर रोग आता है उसके लिए भगवान ने हमारे अंदर एक सिस्टम बनाया है कि उसको जो भी बैक्टीरिया आएगा, वायरस आएगा, उसके खिलाफ हमारे शरीर में जो शक्ति है वो उसके खिलाफ लड़ती है। तो वह शक्ति को बढ़ाता है fasting. वो जो इम्यूनिटी है उसको हमारे शरीर में fasting करने की वजह से काफ़ी मदद मिलती है। तो जो तीसरी चीज़ है वो यह है कि यह हमारे मेंटल health को प्रॉपरली मेंटेन करता है। जैसे हम अलग-अलग चीज़ों से अलग-अलग कामों में जब हम बिजी रहते हैं तो उसके वजह से हमारे मेंटल स्ट्रेस का प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। जो मेंटली हम स्ट्रेस्ड हो जाते हैं, अलग-अलग तरीके जो ख़राब खाना खाते हैं, जो भी बाहर का फास्ट फूड है उसको खाने की वजह से हम मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं, जो मूड स्विंग होती है अलग-अलग तरह से, तो उन सभी चीज़ों में भी यह काफ़ी लाभकारी होता है। और जो चौथी चीज़ है वह यह है कि fasting करने से हमारी जो मेटाबॉलिक रेट है शरीर की, मतलब कि हमारा जो शरीर का जो इंजन है वो बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। अगर आप बहुत पतले हैं, अगर आपको बहुत कम शक्ति है, आपको बहुत थकान होती है, तो आपको उपवास नहीं करना चाहिए। तो अब चलिए जानते हैं कि किन लोगों को उपवास करना चाहिए। तो जो लोग मोटे हैं, जिनको हमेशा अपने मोटापे से शिकायत रहता है, अलग-अलग जगह जाके वो परेशान रहते हैं, फिर भी उनके मोटापा कम नहीं होती है, तो उनको वीक में एक दिन उपवास जरूर करना चाहिए। और जिन लोगों को अगर हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, बीपी की जैसी बीमारियां हैं, या फिर मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स जितने भी हैं आजकल के दुनिया में, तो उन सभी चीज़ों में fasting बहुत बेहतरीन तरीके से लाभकारी होता है। तो अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आयुर्वेद से संबंधित अन्य चीज़ों के बारे में जानने के लिए नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।